Hello and welcome, this is Gautam and you are watching your favourite channel Gautam lifegyan, जहां हम security और सेफ्टी से जुड़ी हर नॉलेज को एक्सप्लोर करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं डिटेल में। तो हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया और पूछा है, सर अगर हमारे प्रीमाइसेस में short circuit se aag लग जाए तो हमको क्या करना चाहिए? तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको कमाल का फॉर्मूला दूंगा और आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कि आपको क्या करना है और जो स्टेप हमने लिया है वो स्टेप हमको क्यों करना है और उसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो what to do in case of fire. तो स्टेप नंबर फ्रेंड्स वन, तो जब भी आपके प्रीमाइसेस में आग लगेगी तो आपके प्रीमाइसेस में लगा हुआ फायर अलार्म सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा। फायर अलार्म सिस्टम एक्टिवेट होगा तो आपके प्रीमाइसेस में जितने लोग हैं उनको पता चलेगा कि आपके प्रीमाइसेस में आग लग गई है। तो आपको सबसे पहले काम करना है, इसको साइलेंस कर देना है। भैया चुप हो जा, पप्पा जग जाएगा। तो फ्रेंड्स इसको साइलेंस क्यों कर रहे हैं हम लोग? आग लगी तो पता सबको चलना चाहिए। फ्रेंड्स देखिए, आप लोग ट्रेंड है, आप लोगों को आग की जानकारी है और हर सिचुएशन में क्या एक्ट करना है, कैसे अपने आप को सुरक्षित रखना है, दूसरों को सुरक्षित रखना है, ये आपको पता है। लेकिन सारे जो एम्प्लॉय हैं, जो उस प्रीमाइसेस में उपस्थित लोग हैं, प्रेजेंट लोग हैं, क्या सबको फायर के बारे में उतनी जानकारी है? नहीं है फ्रेंड्स। तो देखिए, अब जैसे अगर ये कंटिन्यू बजेगा, फायर अलार्म सिस्टम को सब साइलेंट नहीं करेंगे तो क्या होगा, भगदड़ की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। लोगों को इतना ही मालूम है कि अलार्म बज रहा है मतलब इमरजेंसी है, जान को खतरा है, कुछ तो हो गया है गड़बड़, तो लोग भागने लगेंगे। भगदड़ की स्थिति उत्पन्न होगी तो दो प्रॉब्लम आएंगे फ्रेंड्स। सबसे पहला जो प्रॉब्लम आएगा वो क्या होगा, लोग गंभीर रूप से जख्मी हो जाएंगे और कई बार इसमें लोगों की जान भी चली जाती है। तो इसको टालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, फायर अलार्म सिस्टम को हम लोग साइलेंट कर देते हैं। स्टेप नंबर टू, आप फायर पैनल में प्लेस ऑफ फायर चेक करेंगे कि मतलब आग कहां लगी है। अब आपने जगह चेक कर ली। Step number three, step number three में क्या करेंगे, आपके निकट, आपके अगल बगल देखिए कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर अवेलेबल है। उसमें देखिए अगर सी ओ टू है तो बहुत बढ़िया, डी सी पी है तो काम चल जाएगा। ठीक है, इन दो फायर एक्सटिंग्विशर को एक फायर एक्सटिंग्विशर लीजिएगा। अब इसकी वजह क्यों, ये दो ही क्यों सर, और भी तो है, हाँ और क्यों नहीं? तो फ्रेंड इसकी वजह यह है कि ये दोनों जो है एप्लीकेबल टू ऑल हैं। क्या है, एप्लीकेबल टू ऑल हैं, सिवाय डी को छोड़ के, ठीक है। डी मतलब मेटल टाइप की फायर है, उसमें एप्लीकेबल नहीं होते, उसके लिए T E C ternary eutectic chloride आपका फायर एक्सटिंग्विशर होता है, ठीक है, उसको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन और बाकी अब कॉर्पोरेट में लोहे में आग तो नहीं लगेगी, ठीक है, तो इसलिए इसकी हमको ज़रूरत भी नहीं है, हम हमारा काम सी ओ टू डी सी पी में चल जाएगा। अब सी ओ टू डी सी पी में कौन सा अगर ले, अगर दोनों है तो कौन सा लेना है, तो मैं रिकमेंड करूंगा मैं सी ओ टू, क्योंकि सी ओ टू की खासियत ये है कि अगर आप किसको मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक फायर short circuit se aag लगी है तो पैनल में कहीं इलेक्ट्रिकल पैनल में आग लग गई है, तो अब आप सी ओ टू का जब छिड़काव उस पर करेंगे तो आग बुझ जाएगी और आपका फायदा होगा कि आप जो पैनल है उसको थोड़ा रिपेयर रिपेयर करके फिर रीयूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर डीसीपी इस्तेमाल किया उस पैनल पर तो डीसी तो पैनल जो है वो सत्यानाश हो जाएगा, आग तो बुझ जाएगी लेकिन पैनल खराब हो जाएगा फ्रेंड्स। लेकिन फ्रेंड अगर स्थिति ऐसी है कि सी ओ टू एप्लीकेबल यहाँ पे आपका अवेलेबल नहीं है और डी सी पी ही है तो क्या करोगे, तो डी सी पी लेके जाओ फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अगर आग लगी है और बढ़ गई तो करोड़ों का नुकसान हो जाएगा, तो इससे अच्छा है कि आप दस हज़ार का पैनल ही खराब कर दो, ठीक है। अब करोड़ों का नुकसान होने से अच्छा है कि दस हज़ार का पैनल खराब हो जाए। अब करोड़ों का नुकसान हुआ अलग से, रेनोवेशन का चार्ज लगे अलग से, फायर गवर्नमेंट की जो फायर टीम है, फायर ब्रिगेड वाले आएंगे अलग से, वो लोग उसकी जांच पड़ताल करेंगे, दुनिया भर की इंक्वायरी, अरे बाप रे माथा पच्ची हो जाएगी। तो इससे अच्छा भैया कि दस हज़ार का पैनल में ख़राब करने दो सारा, दस हज़ार का पैनल खराब होगा ना, खराब हो जाने दो, ठीक है। अब कई बार स्थितियाँ ऐसी हो जाती हैं कि आपको नुकसान झेलना ही पड़ता है, तो क्या करें, नुकसान को आप मिनिमाइज करने की कोशिश कर सकते हैं, तो उस कोशिश में आप ड्राई केमिकल पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टेप नंबर फोर, अब क्या करेंगे, अब तुरंत भागिए, फायर एक्सटिंग्विशर लीजिए और भागिए। अब उस जगह पर आइए जहां पर आग लगी है, जहां जो जगह आपने फायर पैनल में देखी है। अब सर जगह पे आगे क्या करना है, तो स्टेप नंबर फोर आपको देखना है प्लेस ऑफ फायर क्या है, मतलब पिन पॉइंट लोकेशन, ठीक है। चौथे माले पे आग लगी, चौथे माले में कौन सी जगह पर आग लगी है, तो प्लेस ऑफ फायर। उसके बाद टाइप ऑफ फायर, उसके बाद साइज ऑफ फायर। ये तीन चीजें इंफॉर्मेशन आप गैदर कर लीजिए। इसके बाद क्या करना है, आपको इन्फॉर्म करना है। किसको इन्फॉर्म करेंगे आप, तो सुपीरियर को इन्फॉर्म करना है। सुपीरियर कौन? security सुपरवाइजर, security ऑफिसर, आपके प्रीमाइसेस के एडमिन, ये आपके सुपीरियर है। तो क्या इन्फॉर्म करोगे आप इनको? तो फ्रेंड्स हमारे प्रीमाइसेस, बोलोगे सर जी हमारे प्रीमाइसेस में ई प्लेस पे ई टाइप का ई इतना बड़ा बड़ा फायर लग गया है, छोटकू वाला हुआ तो छोटकू फायर बोलना, मोटकू वाला तो मोटकू फायर बोलना।
तुरंत क्या करना, कॉल करके इन्फॉर्म कर दिया। अब आपका जो सुपीरियर क्या करेगा, वो ईआरटी टीम एक्टिवेट करेगा। हेलो ईआरटी टीम, हमारा गार्ड हमको बताया है कि इस प्लेसवा पे इस टाइप का, इस साइज का फायर हो गया है। तो ये जो ईआरटी टीम है तुरंत एक्टिव हो जाएगी और वो कूच करेगी। अब ईआरटी टीम को इस प्लेस पे यहाँ से यहाँ आने में टाइम तो लगेगा, तो इस बीच आप क्या करोगे? तो देखिए फ्रेंड्स, अगर साइज ऑफ फायर जो है ना वो छुटकू वाला है, तो आप के पास जो फायर एक्सटिंग्विशर लेके गए हैं ना, उसको चलाइए और आग को बुझा दीजिए, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि ना भैया साला इसके पास जाएंगे तो हम ही जल बन के भुट्टा हो जाएंगे, हमको ही लोग पहचानने से इनकार कर देंगे, ठीक है, तो आप क्या कीजिए, इस आग से दूरी पर सेफ प्लेस पर आप खड़े हो जाइए, लेकिन फ्लोर छोड़कर भागिए नहीं जब तक आपको आपकी जान का खतरा नहीं महसूस होता है। अब उतनी दूर आग लग रही है तो उससे हमको क्या खतरा होने वाला है, और हमारे अगल बगल कोई जलने वाली चीज़ भी नहीं है। तो आप उस चीज़ का सब मुआयना कर क्या कीजिए, सेफ जगह पे खड़े हो जाइए। अब यहाँ पर खड़ा क्यों होना है सर, आग लग रही तो हम बुझा भी नहीं पा रहे हैं, खड़ा क्यों होना है? तो फ्रेंड्स, आपके सीनियर ने ईआरटी टीम एक्टिवेट की है ना, वो ईआरटी टीम आएगी चौथे माले पर। अब चौथा माला काफ़ी बड़ा है, तो आप जब रहेंगे तो आप बोल सकते हैं हाँ सर जी यहाँ पे आग लगी है। अगर आप हैं तो क्या होगा, इसमें जो टाइम ऑफ एक्शन है कम हो गया। अब आप मान लीजिए आप नहीं हैं वहाँ पर, ठीक है, तो क्या होगा, अब वो चौथा माला पूरा स्कैन करेंगे। अगर आग छोटी सी हुई तो फिर स्कैन करने में दिक्कत है, बड़ी है तो दिख जाएगी आसान से, आवाज़ अब अगर आएगा तो मालूम पड़ जाएगा, लेकिन छोटी तो दिखने में उनको दिक्कत आ जाएगी, मतलब दिखेगा नहीं, फिर टाइम ज़्यादा हो, फिर आग बढ़ जाएगी अचानक से। तो इसलिए आपको कहते हैं कि अगर आग छोटी है और आप बुझाने में सक्षम है और आपको सही नहीं लग रहा, इलेक्ट्रिक आग लग गई है तो आप डर रहे हैं, तो आप सेफ डिस्टेंस पे खड़े रहिए, फिर ईआरटी टीम आके सब निपट लेगी, देख लेगी। अब ईआरटी टीम आ गई है, ठीक है, तो उनको आप सपोर्टिंग स्टाफ में ऐसे काम कीजिए, क्योंकि वो कोर फायर फाइटर है, आप देख लीजिए आपको कोई जो हेल्प वगैरह उनकी हो पा रही है आप कीजिए, ठीक है, तो वो आपको बुझा देंगे। एक चीज़ आपने नोट की फ्रेंड्स, मैंने आपको यहाँ पर क्या पहले बार इन्फॉर्मेशन आपके सुपीरियर को देने के लिए बोला है। अब भाई आग लगी है, पहले तो आग बुझाते बाद में सुपीरियर को इन्फॉर्म करेंगे ना। ना फ्रेंड्स, ऐसा नहीं करना। क्यों नहीं करना है फ्रेंड्स ऐसा? तो मैंने इसकी वजह यह है, मान लीजिए आपने आग बुझाने की कोशिश की और आग बढ़ गई, अब आपने इन्फॉर्म नहीं किया है, किसी को पता ही नहीं कि आग लगी हुई है, तब क्या होगा? तब आप इसी आग बगैर, आग की जो स्थिति ऐसी है मतलब औरतों की मुड़ की तरह है, कब चंद्रमुखी और कब ज्वालामुखी पता नहीं चलता है। एक मिनट में आग इतनी तेजी से बढ़ जाती है, ठीक फ्यूल मिलना चाहिए सिर्फ उसको। इस खतरे को अवॉइड करने के लिए अगर पता है कि आप यहाँ पर हैं, इस ईआरटी टीम को पता है, तो ईआरटी टीम देखिए आपको ढूंढेगी आप कहाँ पर हैं, अगर आपकी जान को कोई खतरा है तो तुरंत आपको बचाएगी। तो इसीलिए किसी भी इमरजेंसी में, केवल फायर में नहीं फ्रेंड्स, हमेशा बैकअप बुला कर रखें, एक टीम बना कर रखें ताकि आपको भी हेल्प हो सके, ठीक है। और आप छोटा महसूस कर रहे हैं आग को तो फिर आप जाके बुझाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
ट्रेनिंग वगैरह ली हुई है तो आप करिए। तो इस तरह से आपको एक आग लगने की स्थिति में काम करना है। अगर आपसे इंटरव्यू पूछे तब भी आपको यही स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बतानी है। तो एक बार क्विकली हम लोग रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या करना है। स्टेप नंबर वन, सबसे पहले फायर अलार्म सिस्टम के पास जाएंगे, उसमें देखेंगे और उसको बोलेंगे चुप, ज़्यादा आवाज़ मत कर, मालूम पड़ गया आग लग गई है। अब इसको करने करने की वजह फ्रेंड्स है कि इसको करने की वजह यही है कि हम प्रीमाइसेस में भगदड़ को अवॉइड करना चाहते हैं, भगदड़ होने देना नहीं चाहते हैं। स्टेप नंबर टू में, स्टेप नंबर टू में फायर पैनल पर जाएंगे, फायर प्लेस ऑफ फायर हम लोग चेक करेंगे किस जगह पर आग लगी है। स्टेप नंबर थ्री, हम सिलेक्शन ऑफ फायर एक्सटिंग्विशर करेंगे। हमारे नज़दीक में निकटवर्ती जो फायर एक्सटिंग्विशर है, अग्निशामक यंत्र है, उसको जाके उठाएंगे और लेंगे और आग की तरफ भागेंगे। चलो स्टेप नंबर फोर में क्या करेंगे। स्टेप नंबर फोर में जब हम पहुंच गए हैं तो क्या करेंगे, तीन चीज़ों की जानकारी हमको चाहिए। सबसे पहले प्लेस ऑफ फायर, दूसरा टाइप ऑफ फायर, तीसरा साइज ऑफ फायर। अब इसकी सूचना क्या करेंगे, सुपीरियर को देंगे। हेलो सर जी, हम फलनवा बोल रहा हूँ, ये ढिमका जगह पे ढिम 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 हो गया है, मतलब ये जगह पर इस टाइप की फायर लग गई और इसकी स्थिति ये है, छोटकी वाली है ये मुटकी वाली, जो भी रहेगी आप बता दीजिएगा। फिर आपके सुपीरियर क्या करेंगे, ईआरटी टीम एक्टिवेट कर देंगे। ईआरटी टीम एक्टिवेट हो, ईआरटी टीम आएगी। तो ईआरटी टीम के आने तक जो टाइम गया, उस टाइम के बीच, गैप के बीच में आपको कोशिश करनी आग को बुझाने की। अगर आपको लग रहा है कि आग आप बुझाने में सकते, short circuit वाली, बहुत short circuit हो रहा है, ठीक है, आपको डर लग सकता है। अगर आपको ऐसा कुछ हो रहा है तो बहादुर बनने की कोशिश नहीं करना है कि बहादुर लोग बहुत जल्दी दुनिया से दूर हो जाते हैं। तो आप सेफ डिस्टेंस पे खड़े हो जाइए और ईआरटी मतलब एक्सपर्ट लोगों के आने की इंतजार कीजिए। आप इंतजार कीजिए, जैसे आएंगे तो आप उनको बस जगह दीजिए, कोई जगह फायर है वो जाके उसको आपको बुझा देंगे, ठीक है। और आपसे जो हेल्प वो मांगेंगे आप उसमें हेल्प कीजिएगा, ओके। तो इस तरह से आपके प्रीमाइसेस में अगर आग लगती है तो आपको ये सारे स्टेप्स करने हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अभी कर लीजिए, बेल आइकन को तो आप भी हिट कर लीजिए और अपनी जो security फैमिली है इसमें इस वीडियो को जरूर शेयर करें।